स्वाल अब्रीबन कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे फिर सब स्वागत है मेरे यूटूब चैनल में तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ HDFC Future Bankers Program 2.2Y Manipal Academy जोइन करें या ना करें बहुत सारी क्वाइरीज रहते हैं हर दिन मैं फेस करता हूँ वाटसेप पे कमेंट में किसा जोइनिंग लेटर आ रहा है जोइन करें या ना करें सर्भाइब कर पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे तो step by step बात करते हैं तो HDFC Future Bankers Program के अगर हम बात करें तो HDFC Bank में जॉब पाने के लिए सबसे बेस्ट प्रोग्राम है उन लोग उन केंडिडेट के लिए जिनका गैप ज्यादा है या फिर इनका इलिजिमिल्टी क्राइटेरिया डारेक्ट बैंक से मेंच नहीं करता है ठीक है एक सेप्राइब करते हैं काफी सारी चीजह अगर आप बिजनिस नहीं देगे आप जैसे फीचर बैंक के प्रोग्राम करेंगे जब आपको इंटेंसिब में डाला जाएगा तब आप तो सीखेंगे वर्ट ऑन जोब ट्रेनिम में आपसे सेल्स मांगना स्टार्ट हो जाएगा तो HDFC में अगर आप जातने हैं बैंक में तो एक चीज है कि आप अपना मेंटली थोड़ा स्ट्रॉंग बनके रहेगा और हाटली थोड़ा स्ट्रॉंग रहना पड़ेगा ठीक है क्योंकि वहां पे मैनेजर बहुत सुनाते भी हैं थोड़ा टॉक्सिक इंवार्मेंट जाता रहता है इंटर्नल पॉलिटिक्स जैसा रहता है तो मेरा ऐसा मानना है कि प्रोग्राम काफी अच्छा है बैंक भी काफी अच्छा नो डावग जतना बड़ा इंडिया का बैंक रहता है उतना target प्रेसर जाता रहता है क्योंकि customer shipment उनका काफी हाई होता है और प्रेसर आप पे आने ही वाला है तो अब इस case में बहुत बच्चे पुछते हैं जॉब मिलेगी 100% या नहीं मिलेगी तो 100% जॉब मिलती है मनिपाल 100% आपको जॉब देता है 35-36,000 के बीच में एक साल के बाद आपका salary हो जाएगा deputy manager 1 का post हो जाएगा आपका और work profile relationship manager ही रहेगा ठीक है या फिर BRM दे सकते हैं PPU दे सकते हैं पर mostly आपका जो work रहेगा ज्यादतर branch banking sales का work रहेगा ठीक है तो एक चीज़ तो तो है कि sales work रहने माला है as a relationship manager आप branch में बैठेंगे ज्यादतर sales ही करेंगे फिल्ड में जाना होगा target pressure heavy रहेगा ठीक है नए account उखलाने का और ABD कराने का mutual fund कराने का home loan में जैसे की personal loan कराना business loan कराना कासा का भी काम दे सकते हैं आपको teller का भी काम दे सकते हैं like cashier का work दे सकते हैं branch operations का का काम दे सकते हैं ठीक है तो क्या worth it है 2,87,000 रुपए दे के HDFC का program join करना तो आप इंडिया की number one bank में काम करेंगो इसका experience बहुत valuable है other banks के लिए other sectors के लिए no doubt target pressure रहेगा और heavy रहने वाला है बहुत लोग survive नहीं कर पाते हैं ठीक है और बहुत ज्यादा सुनने को मिलता है बहुत सारी चीज़ है बट मेरा ऐसा मानना है ठीक है मेरा अपना दो साल का experience रहा है एक साल banking sector अभी मैं कुछ finance collection department में हूँ ठीक है और फिर बड़े बड़े लोगों से बातचीत रहती है like कोई other bank के जूनियर से भी बातचीत है जो काम करना है यूटूब के दिरूब बहुत सारे लोग जुड़ते हैं मिलते हैं वाट्स वर नमबर उल्लेड़ी दे रखा है तो जितना मैं अभी तक experience ले चुका हूँ काफी लोगों से थर्ड कस्टूमर्स से कम्यूनिकेट कैसे करना है ठीक है अगर लीड मिलती है और आदरवाइस फोर्थ आपका फील्ड वर्क रहेगा फिप्त ब्रांच मैनेजर है जो भी आपके रिपूर्टिंग अथर्टी होते हैं टीम लेटर उनसे कभी बहस नहीं करनी है फिप्त काम करना ही करना है नहीं करेंगे तो P.I.P. में इस तरीके का और फिर आपको निकाल भी सकते हैं आप से बोलेघंगे आप बर करते हैं जो लोग HDFC में काम करते हैं वो आप लोग अपना जैन्वन एक बार फीड़बेक जरूर दीजे वीडियो में और HDFC फूचर बैंकर्स प्रोग्राम के हम लोग बात कर रहे थे बाइब मनीपाल अकडमी बैस्ट रहने वाला है टारगेट प्रेशर अगर हम देखें तो हैबी रहेंगे बट आपको एक जॉब मिल जाएगी और 100 परसेंट जॉब मिलेगी इंटेंसिब से ही आपका सेलरी आना स्टार्ट हो जाता है और साथ इंटेंसिब में भी मैंने सुनाए कि 18-20 अजार देंगे डिपेंड उन सिडी व आप वहाँ पर वर्क करेंगे ठीक है वेल्यू रहेगी आपकी सुसाइटी में नो डाउट अंदर बैंक के अंदर आपकी वेल्यू ना हो आपको सुनने को मिले ठीक है और हडल वगयरा में बहुत सारी चीज़ा सुनने को मिलते ही ब्रांच मेनेजर या फिर आपके टीम ल पूराम करेंगे तो थैंक यू, all the best